सभी को नमस्कार और आप सबका स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। सबसे पहले हमारे पार्टनर गेस्ट जो आज हमारे साथ इस रूरल ई मोबिलिटी प्रोग्राम में शामिल हुए हैं, उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for coming and joining and supporting our V L Es. आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है, तो हमने वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे में आज ये प्रोग्राम चुना। इस प्रोग्राम को शुरू, रूरल ई मोबिलिटी को शुरू करने के मकसद कई थे। एक मकसद एनवायरनमेंट भी है, लेकिन हमारा मेन मकसद क्या था? देखिए, गांव में और शहर में अंतर क्या है। एक तो सरकार चाहती है कि गांव वालों को वो सुविधाएं मिलें जो शहर वालों को मिलते हैं, और वैसा ही digital inclusion, financial inclusion, inclusive society, empowerment of communities, ये सब सरकार के मैंडेट हैं। And they all want to do कि गांव में जो लोग रहते हैं, या गांव में जो बच्चे, पुरुष, महिला और बड़े लोग जो रहते हैं, उन सबको वैसा ही परिवेश मिले जैसा शहर वाले को मिलता है। तो टेक्नोलॉजी के माध्यम से वो परिवेश क्रिएट किया जा रहा है। काफ़ी कुछ काम C S C ने किए हैं जिसमें परिवेश गांव वालों को दिलाने में मदद की गई है। एक जो बड़ा अंतर था वो था कल मोबिलिटी का। शहर में लोग एक जगह से एक जगह कई बार जा सकते हैं, कोई मेट्रो से जाता है, कोई गाड़ी से जाता है, कोई बस से जाता है, तो मोबिलिटी बहुत ज़्यादा है और मोबिलिटी से इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ती है। जितनी जिस जगह की मोबिलिटी होगी उतनी ही उस जगह में इकोनॉमिक एक्टिविटी ज़्यादा होगी, उसी जगह में लोगों के पास काम करने के लिए साधन ज़्यादा होंगे, लोगों को अपनी इच्छाएं और अपने अपना हुनर को बढ़ाने का जो योग चाहिए वो ज़्यादा होगा। तो mobility is a key for enabling people to enhance the income, ये सबको मालूम है। लेकिन गांव में मोबिलिटी का एक अभाव है। बहुत सारे गांव अभी भी हमारे देश में there are large number of villages जहां बस सिर्फ एक दिन आती है, और एक दिन आती है वो भी एक टाइम में एक एक दिन में एक बार आती है। तो you to wait for that bus to go to a location and do it. और बहुत सारी महिलाएं, बूढ़े तो जा ही नहीं पाते क्योंकि उनको जाने के लिए किसी और का सहायता जरूरत होती है। This limitation for rural India in enabling them to be mobile is largely geographical. मतलब वो फीचर्स ऐसे हैं, हमारे गांव में सड़कें हैं छोटी हैं, गांव के अंदर नहीं बसें जा सकती हैं। बहुत सारे गांव में इस तरह स्ट्रक्चर बना है that it can not travel through the villages. बहुत सारे गांव ऐसे हैं जहां पर मोबिलिटी बहुत का अभाव है, और उसी कारण से हमारे बहुत सारे बच्चियां जो पढ़ना चाहती हैं गांव में रहती हैं, क्योंकि मोबिलिटी के साधन नहीं है तो बेचारी स्कूल नहीं जा पाती हैं। I have met large number of women who has told me, जाते थे लेकिन घर वालों ने मना कर दिया, नहीं कोई जाने का साधन नहीं है इसलिए तू कॉलेज में पढ़ने नहीं जाएगी। कॉलेज में नहीं पढ़ने देते हैं, स्कूल में नहीं जाने देते हैं लड़कियों को specially. Mobility is an impediment to enable people to get empowered.
That is a great thing. वो बहुत परेशानी का वक्त है। उस मोबिलिटी को एड्रेस करने के लिए C S C ने रूरल ई मोबिलिटी शुरू किया था कि हम कैसे गांव वालों में मोबिलिटी बढ़ा सकते हैं। How do we try and increase mobility for people in rural India, ताकि उनमें भी वही हुनर जो है वो उसको एक्सप्लॉइट कर सकें और वहाँ रहने वाले बच्चे, बच्चियाँ, महिलाएं वो अपने आप को उतना ही सशक्त बना सकें जितना शहर वाला बना सकता है। किसी को अगर हॉस्पिटल जाना है, डॉक्टर के पास जाना है, तो they can use that mobility for trying and availing the facility. किसी को बिजनेस करना है, छोटा जो बेचना चाहता है, उसको भी परेशानी होती है। और बहुत सारे लोग गांव में अभी बूढ़े हो जाते हैं तो वो किसान जो है उसके घुटने हैं, वो खेत पे नहीं जा पाता है। There is no way where he can go to the field. He find limitations, and the limitation can be addressed today in the way we have started doing rural e-mobility. हम उस किसान के लिए भी समाधान लेके आए हैं ताकि वो भी अपने जाकर के रात को, दिन में जब भी अपने खेत पे जाना चाहता है, he can use that mobility and try and enhance that. Rural mobility is key for creating growth and economic empowerment for people in rural India. इसीलिए C S C ने रूरल ई मोबिलिटी शुरू किया था। That is the purpose why we started rural e-mobility. और जब हमने शुरू किया तो हमें लगता था कि पेट्रोल और डीजल के व्हीकल लगा करके शायद हम वो सपना पूरा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसकी कॉस्ट है और पेट्रोल को ले जाने के लिए भी पेट्रोल पंप जाना जा पड़ जाता, which is self impediment, जो फिर एक बोटल नेक है। तो कोई ऐसी चीज़ क्रिएट करें जिसमें ये सारे बोटल नेक जो एग्जिस्टिंग बोटल नेक्स हैं, पेट्रोल पंप की लोकेशन, पता नहीं आप लोग कितने गांव से हैं, मैंने देखा है गांव वाले बेचारे कई बार डीजल और पेट्रोल लेने के लिए भी बीस बीस किलोमीटर जाते हैं, वहाँ से लाके भर के पेट्रोल लेके आते हैं, तब अपनी छोटी बाइक को चलाते हैं। What a what a tragedy for people. कितना परेशानी होती है। कॉस्ट तो बढ़ती है लेकिन इनकन्वीनियंस भी बहुत है। And all this can be addressed today in the format we design e-mobility. तो rural e-mobility is a key to C S C's mission of empowering rural communities, and we will continue to do that part of the story. जब हमने शुरू किया तो बहुत सारी challenges हैं, बहुत सारे challenges हमारे system में। हम हम existing जो large companies हैं, there are very large companies who actually do electric vehicles, और electric vehicles उन companies के साथ C S C का association करना itself is a big challenge. They probably didn't realize the potential which the entrepreneur can create for them, and the rural e-market they can throw them open for them. धीरे धीरे थोड़ी स्टोरी बनी, थोड़ी इम्पेडिमेंट्स से हमने कुछ साइन किए, कुछ सप्लाई में प्रॉब्लम्स हुई। There were some companies who committed, over committed to us in supply, but they couldn't produce for whatever reason. It may be COVID because the chips were not available. Something may happen for them. But they were bottlenecks in terms of meeting the aspirations of our people who want to set up rural e-mobility. उसमें थोड़े थोड़े issues थे।
हमने भी सीखा, we also learned, so we got more partners now into ecosystem to support the entire uh, rural e-mobility framework. तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग सारी चीज़ें जितनी भी, in any case we are a very neutral player, हम किसी एक कंपनी के साथ बाय डेफिनेशन काम नहीं करते हैं। We are very neutral and any service provider can use the C S C network as long as he is serving our entrepreneurs, as long as he is meeting the expectation of entrepreneur and also gelling along with the mission which the C S C created for creating rural e-mobility, we will work with them to that extent. So हमारी request हमारे partners से यही रहेगी कि हमारे बच्चे गांव में काम करते हैं, थोड़ी expectation ज़्यादा है, कभी कभी frustration होता है, तो you need to address those little more concern as compared to what you do in urban areas or your standard retail or distributor networks. ये नए हैं, ये पहली बार हैं, इन्होंने रिस्क लिया है, and the risk is because they have faith in us. So their ability to take the risk is because their faith and trust built into our system. You need to address probably a little more aggressively as their demands and meet the expectation. So hopefully we will also try and create some value proposition ताकि हम लोग train करें और support करें। तो आज ज़्यादातर V L E जो हैं उन्होंने कुछ रियल रूरल ई मोबिलिटी में शुरू किया है। हमारा तो पर्पज़ एक है, हर एक गांव में every instrument which is available for mobility should be converted into electric, और every person who uses mobility or want to use mobility should be empowered to use electric mobility vehicles in that sense. For example, अगर गांव में साइकिल्स हैं, पुरानी साइकिल्स हैं, तो सबको बिजली की साइकिल बना देना, हम आपकी मदद कर देंगे। But convert every cycle into electric cycle, we will actually have created models for them. और राजस्थान में तो उस महिला ने अपनी नई बच्ची की नई साइकिल को बिजली की साइकिल में कन्वर्ट कर दिया। जब उससे पूछा, बोलते नहीं बहुत अच्छा होगा, नहीं है तो कोई बात नहीं, मेरी लड़की अब स्कूल जा पाएगी क्योंकि ये बिजली की साइकिल है। What a transformation it can make to life of people, you don't even realize this. But if you can make this that all the cycles in the village which are existing, उनको electric बनाते हैं, all the new cycles if people want to buy, we can also create, we have models for them. In fact, yesterday I was only looking at somebody in Kargil, in Leh, has bought a cycle, has bought an electric cycle and is using it. And he says, in this temperature, in this environment, this electric cycle is the best thing for me. There's one boy who is bought in uh, Andhra Pradesh. He's traveled twenty thousand kilometers on the electric cycles. twenty thousand kilometers on that electric cycles he is already covered and saved huge amount of money on petrol and diesel which are invested. कुछ लोगों ने उस साइकिल से बिजनेस करना शुरू कर दिया। They started selling some of the commodities which you in a Grameen store and tell that part. Electric cycles can be very transformative to begin with people who can't otherwise afford to buy a new vehicle or to buy a two-wheeler or a four-wheeler. But I think that is the foundation on which we should do, but we should convert everyone into electric cycle.
Then of course you have to have infrastructure to support them. You should also create a charging station and also a repair maintaining unit for them. And later on these batteries will need replacement, so you need to create a replacement structure for them in order to support them. तो पूरा support unit जब तक हम नहीं create करेंगे, we will not be building the entire requirement. तो जो हमारे entrepreneur है वो सीख लें। एक तो आपको सारे गांव को कवर करना है, specially those who are villages, you cover everybody in that system. कुछ लोगों को नई साइकिल दिला देना, और हमारे पास टू व्हीलर्स हैं and some of the partners और two wheelers are very good. Two wheelers also हमारे पास दोनों हैं, जिसके पास टू व्हीलर है उसको भी बिजली का टू व्हीलर बना देना। That also refurbishing can be done with little cost that the companies, they will explain today to you how to do a refurbishing of an existing two wheeler. उसको टू व्हीलर को इलेक्ट्रिक और दो जॉइंटली भी कर सकते हैं, मतलब it can be dual, petrol और इलेक्ट्रिक दोनों भी हो सकता है। That is also possible, that is also this system they will tell and explain to you. तो टू व्हीलर को कन्वर्ट करते हैं, जिसको नया, जो लड़कियां स्कूल और कॉलेज आते हैं उनको नई इलेक्ट्रिक कार टू व्हीलर खरीदवा देना, स्कूटी खरीदवाना, they'll be very good for them, बहुत अच्छा होगा। एंड उनके लिए आप एक चार्जिंग स्टेशन रखना, ताकि स्कूल जाने के बाद में अगर उसको चार्ज करना है तो आपके यहाँ चार्जिंग स्टेशन कर, she can do that. पाँच या दस रुपये चार्ज एक स्टेशन करके आपके सिस्टम में they will create huge value for you. तो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स होगा। And there are of course large people who are little rich. अब गांव में भी थोड़े लोग पैसे वाले हैं जो कार खरीदना चाहते हैं, तो डीजल और पेट्रोल के दाम इतने जा रहे हैं और पता नहीं कहाँ जाएंगे, सबको बिजली वाली कार कार खरीदवा देना। You can also get people buy electric cars, do that. पहले खुद बिजली की कार खरीदना, अपनी पुरानी कार बेच करके नई कार खरीद लेना, बाई इलेक्ट्रिक कार, सब लोग खरीद लेना। और लोन चाहिए, अगर खराब हो जाएगी तो वापस कर देना, I will return your money back to you, I promise you, आपके पैसे वापस दे देंगे अगर खराब हो गई तो। लेकिन खरीद, जब तक आप नहीं खरीदोगे तब तक कोई नहीं खरीदेगा, because you are a role model for the village. लोग आपको देख के आप पे भरोसा करेंगे, इस बच्चे ने चलाई है, ये बच्चा अच्छा है, इसके पेट्रोल का खर्चा बचता है, इसको कोई परेशानी होती है, चल मैं भी ले लेता हूँ एक। And that is how the whole chain works out. फिर आपका रिश्तेदार लेगा, फिर रिश्तेदार के पास आसपास वाला लेगा, and then you will start selling electric cars in that system. Cycles, scooters, cars, and then of course we have commercial vehicles also now electric. Even the tractors are also getting electric. तो electric tractor भी खरीद सकते हैं, which is very good because of the petrol और diesel का भूत उतारना है। See, we need to get this country out of this petrol and diesel bhoot and try and create everything possible which use petrol into an electric format, बिजली के format में। अब वो हम मदद करेंगे।
कुछ गांव में लोगों को रोजगार भी चाहिए, छोटे छोटे लोग हैं कम्यूटेशन के लिए, तो हमारे पास थ्री व्हीलर्स हैं जो चलते हैं, शहरों में तो चलते हैं, गांव में भी आप देख सकते हैं। जो three wheelers are electric three wheelers, they are very good and they can be used in rural India. They can create employment potential, they can also enhance mobility for people to a great extent in doing that. रात को, सुबह, शाम डॉक्टर के पास ले जाना है, कुछ भी करना है कर लेना। और सामान ढोने के लिए, टू फार्म प्रोड्यूस को इधर उधर घुमाने के लिए, फार्म प्रोड्यूस को बेचने के लिए, या फार्म प्रोड्यूस को इधर उधर घुमाने के लिए, या कई बार एनिमल्स को बिक्री करने के लिए आप उन उन छोटे छोटे हमारे बाहर इक्विपमेंट्स लगे हैं, आप देख सकते हैं। These four these three wheelers can also be used for commercial purposes in addition to doing for other purposes. तो पूरा सिस्टम है, पूरा सिस्टम बिल्ट इन है, from two wheelers, from electric cycles, two wheelers, four wheelers to three wheelers and to commercial vehicles, everything electrical. जो अपना गांव पूरा इलेक्ट्रिकल करेगा, I promise you will bring you back and give you an award, a very good award. We of course give the lot of award, लेकिन सबको कन्वर्ट करना पड़ेगा, सबको कन्वर्ट करना पड़ेगा। Story is not one or two story. For C S C का पर्पज ये होता है, C S C ऐसी तो है नहीं जो नॉर्मली होता है, एक आदमी को दे दिया, दो आदमी को दे दिया, नहीं। C S C has a huge potential to create advocacy, और सब लोगों को समझाना बुझाना, उनको एक्साइट करना is what C S C is different. Differentiator of C S C is only that their ability to mobilize community and their ability to convince people saying that this is a good alternative for you, and that is how the entire thing is done. और फिर जब हम सारा करेंगे, then what we are leading to, we are actually leading to a green village, and a green village will actually help you in saving environment. So ultimately the goal of environment is built into the ecosystem of creating value proposition for every customer. हर एक के लिए कुछ कुछ है और कुछ कुछ से हमारा देश बदलेगा, एनवायरनमेंट पे प्रोटेक्शन होगी and petrol and diesel pollution कम होगा, and entire story goes on in that format. एक दो चीज़ें और है जो मैं आपको शेयर कर लूँ, because एक तो सब लोग कर लेना, और एक C S C V L E से अब थोड़ा सा एक रिक्वेस्ट है, एक हम लोग बहुत छोटे छोटे काम कर करके छोटे छोटे बने हैं, अब थोड़े थोड़े बड़े बन जाओ, थोड़ा बड़ा सोचो, थोड़ी सोच बदल लो, थोड़ा बड़ा बनने का मन में बैठा लो। सो बड़ा सोचने के लिए बोल रहा था, थोड़ा बड़ा सोचो, बड़ा सोच के बड़ा बनने का मन में ठान लो। This initiative of e-mobility will help you thinking big and becoming big. I promise you, ये देश में होगा ही, ये बदलाव और रिवोल्यूशन इलेक्ट्रिक का देश में होगा। आप नहीं करोगे तो कोई और कर लेगा।
इसलिए आपको पहल करनी है। थोड़ी परेशानी होगी, थोड़ा रिस्क होगा, but I think end of the day if you to really get into the space, आज से चार पांच साल पहले देश बदलेगा और ये बिजली का भूत बहुत ज़्यादा चढ़ेगा, सब कुछ इलेक्ट्रिक होगा। And in that electric framework आपने नहीं किया तो किसी और ने कर लेना है। तो मैं अपने वी एल ई से सिर्फ रिक्वेस्ट करूंगा, don't think over it, just jump it, jump into it, start doing it and taking a risk. अगर किसी को बहुत नुकसान हुआ तो हमने कहा है हम है ना आपके लिए, नुकसान हो तो हम आपका नुकसान भरती पूरा कर देंगे। We will compensate you for the loss you incur in terms of anything of that nature. वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ऐसा काम नहीं कराएंगे जिससे आपका नुकसान होगा, that we will not. लेकिन बड़ा बनने की इच्छा और बड़ा करने के लिए ये बहुत जरूरी है कि हम ये ई स्पेस को ऑक्यूपाई करें, इलेक्ट्रिक स्पेस को ऑक्यूपाई करें। दो चीज़ें और मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। एक है कि हमें चार्जिंग स्टेशंस बनाने हैं और Tata has agreed to do one lakh charging stations and they fortunately till now has agreed saying that वो C S C के साथ करेंगे। तो आपके जिसके पास भी जगह है, थोड़ी लोकेशन ठीक है and you can create a space, तो they will create a charging station और रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल से वो कॉस्ट निकालेंगे, तो आपसे फिक्स कॉस्ट नहीं लेंगे। That is how we negotiate for the C S C V L E. One lakh charging station will be at some point time, I once said, पुराने लोगों ने शायद सुना होगा, मैंने कहा था कि हम पेट्रोल पंप वालों से बड़े बन जाएंगे। If you can actually create one lakh charging station, which can be a great story for us to do, because हम चार्जिंग स्टेशन भी बनाएंगे, बैटरी स्वैप भी बनाएंगे and almost address everything which is required in order to try and promote electric utilization of electric vehicles. और जब सब गाड़ियां इलेक्ट्रिक होगी, चाहे वो किसी भी फॉर्मेट में हो, it will be great story for us to do that part of the work. The second is of course in Tata is also doing solar plants, और अभी उन्होंने एक सौ पैंतीस के करीब सोलर प्लांट्स बिहार और यूपी में लगाए हैं। I was making, I was meeting one of the V L Es who's running that in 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 U P. So कुछ लोग हमने वो प्लांट C S C को दिए, वो सारे के सारे, each plant cost about forty lakh rupees. ये लोकल बिजली क्रिएट करता है और लोकल कस्टमर को, we also talking to them कि उसका मेंटेनेंस का काम भी C S C V L E को मिल जाए, तो C S C V L E उस उस स्टेशंस को बनाए, उसको उसको मेंटेन करेगा। He will get some income out of this, he will sell the connections for electric power and also earn a livelihood for them, and for them it's a great story. So they want to set up ten thousand of them, all दस हज़ार सारे C S C के साथ करेंगे। आप लोग थोड़ा ध्यान से करना, अच्छा करना और उनके लिए थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करना, but it will be great brand value for you to create, because working with some big company called Tata, and therefore very happy to try and associate. उनको बहुत उम्मीदें हैं See, आज ये वक्त है कि हम टाटा के हर चीज़ बेचते हैं, almost everything, everything possible, but they got into C S C because there lot of trust on C S C. और C S C की ट्रस्ट उसके V L E के हिसाब से होती है। उनको लगता है ये V L E बहुत अच्छे हैं, गांव में हैं, मेहनत करते हैं, and they do computing infrastructure, उनको कंप्यूटर आता है, and they can add huge value to anything with the Tatas want to do it. So we can try and support them in many more ways and try and help and build a relationship with them. इसी तरह हमारे बाकी पार्टनर्स हैं, we not only doing and selling them, we also creating the other part of the story. एक हमने ये भी कहा था कि सिर्फ बिक्री नहीं करेंगे, हम लोग एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करके सर्विस स्टेशंस बनाएंगे, तो स्किलिंग करेंगे, चाहे वो इलेक्ट्रिक हो, चाहे बाकी चीज़ें हो, चार्जिंग स्टेशंस हो। हम दो तीन बच्चों को ट्रेन करके गांव में उनको काम सिखाएंगे, उनको उसका repair, maintenance, A M C, all that part of behalf of this company can be done himself on behalf of the company. If that happens, warranty is fulfilled by the V L E, the A M Cs are done by the V L E, the maintenance and service is also done by the V L E, and he set up a small service station in addition to selling. Then only there is a story, because then only a story for C S C, because then only we create employment opportunities for rural India. But that is the objective and that is how we do it. And वो हम जिसके साथ भी करते हैं, हम सबको यही बोलते हैं, हमारा काम सिर्फ बिक्री करना नहीं है, हमारा काम लोगों में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी है। भारत सरकार भी तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए C S C को बनाया है, and that is the reason we skill people and do that part. तो जो लोग बनाएंगे उनको हम उनके ये जो कंपनी है इनके ऑफिस में भेज देंगे, ये लोग आपको ट्रेन कर देंगे, and the basic maintenance part you can do that and also earn whatever little money is required to complete that part of the work. ये सब करना है। तो जल्दी से आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे सब लोग अपने जाने से पहले एक ओथ लेके जाना कि मैं जाने के बाद इमीडिएटली एक अपना electric centre, electric auto centre खोलूंगा खोलूंगा या खोलूंगी। That you do yourself. जिसको पैसे चाहिए वो एच डी एफ सी से लोन ले लेना। अगर H D F C loan के लिए प्रॉब्लम करती है तो मुझे फ़ोन करना, I will help you in getting a loan for you, we will help you in getting a loan. अगर लोन के बिना कर सकते हो तो बहुत अच्छा है, कोशिश तो करना, माँ बाप से हाथ जोड़ के उनसे पैसे ले लेना और उनसे लड़ लड़ा के पैसे लेके, जो लड़कियां हैं अपने हस्बैंड से लड़ के पैसे ले लेना किसी भी तरह से, और लेके एक बार लगा देना, don't worry about it. नुकसान हो गया तो उसको बोलना कोई बात नहीं, भगवान के भरोसे। <laughs> But I think it's very important to take the risk. बिना लोन के कर सकते हो तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर फिर भी किसी को लोन की ज़रूरत है तो हम एच डी एफ सी के साथ भी करते हैं, बहुत सारी कंपनियों के साथ करते हैं। They extend loan and I will help you in trying getting a loan for them. And uh, hopefully let's create a new rural India.
With enhanced rural e-mobility, with employees, employment potential for rural citizens. किसी को सब्जी बेचनी है, कपड़ा बेचना है या कम्यूटेशन करना है, उनके एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल के लिए, and of course a green rural village, which will be our concept, which is what we want to be. आज एनवायरनमेंट डे पे हम अगर यही ओथ लेके चले जाएं तो we actually fulfill the vision of what we want to create a good environment. आपने और तो ज़िंदगी आधी जी ली, लेकिन आप अपनी जनरेशन, जो फ्यूचर जनरेशन है, उसके लिए एक अच्छा देश और अच्छा समाज और अच्छा एनवायरनमेंट छोड़ के जाओ, उसके लिए rural e-mobility can be a great instrument. So thank you so much for coming, and uh, I wish all of you as quickly as quickly possible try and see what else can be done in the rural e-mobility space. Thank you so much.